Hello and welcome to Engineering Buzz Institute. तो गाइस आज हम डे टेन में पहुंच गए अपने fluid mechanics में। हम लोग यहाँ पे Civil Through Questions की सीरीज़ स्टार्ट कर रखी है हमने, जिसमें हम लोग SSC JE, GATE, IES और STATE AE JE में आए हुए प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस के हेल्प से अपने थ्योरेटिकल कॉन्सेप्ट स्ट्रॉन्ग करते हैं, ताकि एग्जाम में आया हुआ एक भी क्वेश्चन हमसे मिस ना हो। अभी हम लोग SSC JE के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं। तो अभी तक डे नाइन तक हम लोगों ने SSC JE में वन हंड्रेड टेन क्वेश्चन सॉल्व कर चुके हैं और आज हम लोग करेंगे क्वेश्चन नंबर one hundred ten to one hundred twenty. तो आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं कि ये हमारा Telegram Channel है which is Engineering Buzz Institute. यहाँ पे हम लोग Daily Quizzes पोस्ट करते रहते हैं सारे के सारे सब्जेक्ट्स के। तो स्टैटिक जीके और करंट अफेयर का अलग चैनल है और बाकी जो Civil के सब्जेक्ट हैं उनका अलग चैनल है। तो एज ऑफ टुडे जो टाइम टेबल है हमारा क्विजेस अपलोड करने का वो ये है। आपको हमारे टेलीग्राम चैनल्स का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहाँ पर जाके हमारे Telegram Channel को सब्सक्राइब करके इन सारे क्विजेस को अटेम्प्ट कर सकते हैं। अभी आज हमने जो fluid mechanics में क्विज हमने अपलोड किया था उसी के हम सॉल्यूशंस को डिस्कस कर रहे हैं। ये सारे के सारे क्वेश्चंस SSC JE में प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस प्रीवियस ईयर्स में आए हुए हैं। तो पहला क्वेश्चन है the pitot static tube measures. Option A is stagnation pressure, then static pressure, then dynamic pressure and difference in total and dynamic pressure. तो जो हमारी पाइटक पाइटोट स्टैटिक ट्यूब है ये किस चीज़ के लिए यूज़ होती है? For measuring velocity at a point and for measuring stagnation pressure. ठीक है, तो स्टैग्नेशन प्रेशर का मतलब क्या होता है? देखो जो प्रेशर है ना वो तीन टाइप का होता है। जो फ्लूइड है, मान लीजिए हमारा पाइप है, इसमें फ्लूइड फ्लो कर रहा है, तो इसमें तीन टाइप का प्रेशर फ्लूइड के पार्टिकल्स के बीच में होगा। पहला प्रेशर होता है स्टैटिक प्रेशर। स्टैटिक प्रेशर को हम थर्मोडायनेमिक प्रेशर भी कहते हैं। तो स्टैटिक प्रेशर जो होता है it is due to the intermolecular forces between the particles of a fluid. ठीक है, दूसरा प्रेशर क्या होता है? Dynamic pressure. Dynamic pressure is what? Dynamic pressure होता है kinetic energy per unit volume. ठीक है, तो जो हमारा फ्लूइड पार्टिकल है कोई भी, उसकी काइनेटिक एनर्जी पर यूनिट जो वॉल्यूम है फ्लूइड का, उसको हम कहते हैं dynamic pressure of the fluid. अब बात आती है स्टैग्नेशन प्रेशर क्या होता है। स्टैग्नेशन प्रेशर का मतलब है कि मान लीजिए हमारा फ्लूइड था वो बहुत ज़्यादा स्पीड से वेलोसिटी v से आ रहा था। ठीक है, अब हमने यहाँ पर कुछ रख दिया, इसके फ्लूइड इसके जो वेलोसिटी थी उसको जीरो कर दिया। ठीक है, यहाँ पर इसकी वेलोसिटी v थी, यहाँ पर इसकी वेलोसिटी जीरो थी। तो जो फ्लूइड इस पॉइंट पर प्रेशर लगाएगा उसको हम कहते हैं स्टैग्नेशन प्रेशर। ठीक है, तो मोशन से रेस्ट पर लाने पर ये फ्लूइड पार्टिकल जो प्रेशर एग्जर्ट करता है that is called stagnation pressure. ठीक है, तो पाइटोट स्टैटिक ट्यूब में क्या करते हैं हम लोग, यहाँ पे एक ट्यूब लगा देते हैं ऐसे करके, ठीक है। तो जो हमारा मान लीजिए यहाँ पे फ्लूइड की वेलोसिटी v थी और यहाँ पर इसकी वेलोसिटी जीरो हो गई, ठीक है, तो यहाँ पर टकराने की वजह से, तो इसलिए जो यहाँ पर जो ये प्रेशर लगाएगा इसको हम कहते हैं स्टैग्नेशन प्रेशर, ठीक है। और इसमें क्योंकि यहाँ पर हमने ट्यूब लगाई है तो इसकी हाइट इंक्रीज होगी, ठीक है, वाटर का यहाँ पर लेवल इंक्रीज होगा, ठीक है। तो मान लीजिए ये लेवल जो है एच है, ठीक है। तो यहाँ से हम वेलोसिटी भी निकालते हैं पाइटोट स्टैटिक ट्यूब से। वेलोसिटी इक्वल्स टू क्या हो जाएगी, जो ये वी है, हम बर्नौलीज इक्वेशन लगाते हैं पॉइंट वन और पॉइंट टू में, तो हमें वेलोसिटी v मिल जाती है। V मिल जाती है हमें under root two G H, ठीक है। H is the height level of water in pitot static tube, ठीक है। तो जो पाइटोटिक पाइटोट स्टैटिक ट्यूब होती है it is use to measure stagnation pressure and velocity, ठीक है। तो correct option will be option A. अगला क्वेश्चन है, for Bernoulli's equation the flow must be steady, the flow must be rotational, the flow must be incompressible या फिर the flow must be an ideal gas, ठीक है। इनमें से हमें इनकरेक्ट स्टेटमेंट बताना है, ठीक है। आपको बर्नौलीज इक्वेशन तो पता होगी। Bernoulli's equation is based on what, conservation of energy, ठीक है। कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी पे हमारी बर्नौलीज इक्वेशन। इससे पहले हमने कौन सी इक्वेशन पढ़ी थी, continuity equation. Continuity equation is based on what, conservation of mass, del U by del X plus del V by del Y plus del W by del Z is equals to zero पढ़ा था ना हमने, तो ये कंटिन्यूटी इक्वेशन थी, it is based on, it was based on conservation of mass. और जो हमारी बर्नौलीज इक्वेशन होती है it is based on conservation of energy. Bernoulli's equation क्या होती है, P by rho g plus V square upon two g plus Z is equals to constant, ठीक है। तो यदि हमारे दो पॉइंट हैं इस फ्लू फ्लूइड फील्ड में, ये मान लीजिए पॉइंट वन है, ये पॉइंट टू है, तो जो हमारी बर्नौलीज इक्वेशन हम पॉइंट वन और पॉइंट टू के बीच में लगाएंगे, it will be P one by rho g plus V one square by two g plus Z one is equals to P two by rho g plus V two square by two g plus Z two, ठीक है। ये होगी हमारी बर्नौलीज इक्वेशन। अब ये जो P P by rho g है, it is what, pressure energy है, ठीक है। प्रेशर पर यूनिट वेट, जो पॉइंट वन पे प्रेशर पर यूनिट वेट होगा उसको हम पी बाय रो जी से करते हैं। V square by two g है kinetic energy per unit weight, तो ये है जेड, जेड का मतलब हो गया potential energy per unit weight, तो pressure energy per unit weight plus kinetic energy per unit weight plus potential energy per unit weight is to constant is the Bernoulli's equation. अब बर्नौलीज इक्वेशन की ना चार एजम्पशंस होती हैं जो आपको याद रखनी है, क्योंकि ये जो क्वेश्चन है इसमें एजम्पशंस ही पूछ रखे हैं कि बर्नौलीज इक्वेशन की क्या क्या एजम्पशंस होती हैं, ठीक है। तो पहली एजम्पशन होती है कि जो हमारा फ्लूइड है वो आइडियल है, आइडियल फ्लूइड है, तो आइडियल फ्लूइड में विस्कोसिटी इक्वल्स टू जीरो होती है और bulk modulus is equals to infinity होता है, ठीक है, और सरफेस टेंशन भी इक्वल्स टू जीरो होता है। सेकंड है स्टेडी फ्लो है हमारा फ्लूइड, स्टेडी फ्लो मतलब विद रेस्पेक्ट, हम पिछले लेक्चर में डिस्कस कर चुके हैं, स्टेडी फ्लो मतलब विद रेस्पेक्ट टू टाइम किसी एक पॉइंट पे fluid properties चेंज नहीं हो रही हैं। Third is incompressible flow. Incompressible का मतलब जो हमारी डेंसिटी है इट इज कांस्टेंट। और fourth assumption is irrotational flow. ठीक है, इरोटेशनल का मतलब क्या होता है, जो हमारा ओमेगा है, एंगुलर वेलोसिटी है, it is equals to zero. ठीक है, ओमेगा का हमें हमने फॉर्मूला पढ़ा था ना, it is curl of vector v. ठीक है, कर्ल ऑफ वेक्टर वी का मतलब half of curl of vector v होता है हमारा angular velocity, half of I cap J cap K cap del by del x del by del y del by del z U V W. तो यहाँ से हम एंगुलर वेलोसिटी निकालते हैं। ठीक है, तो ये चार हमारी एजम्पशंस होती हैं फॉर बर्नौलीज इक्वेशन। यहाँ पे बोल रखा है बर्नौलीज इक्वेशन में the flow must be steady, the flow must be rotational, the flow must be incompressible या फिर the flow must be an ideal gas. तो ये तो सही है, फ्लो मस्ट बी स्टेडी क्योंकि ये एक एजम्पशन है, फ्लो मस्ट बी रोटेशनल ये भी एक एजम्पशन है, इनकम्प्रेसिबल होना चाहिए ये भी एजम्पशन है। ये गलत है कि flow must be an ideal gas, flow must be an ideal fluid, मतलब वो गैस भी हो सकता है फ्लूइड भी हो सकता है। ठीक है, तो ये जो ऑप्शन डी है it is wrong option. Next question है U tube manometer measures local atmospheric pressure. नहीं, लो, लोकल एटमॉस्फेरिक प्रेशर के लिए हम क्या यूज़ करते थे, हमने पिछले लेक्चर्स में पढ़ा है बैरोमीटर। बैरोमीटर का हमने कंस्ट्रक्शन नहीं पढ़ा था कि एक मरकरी से भरा हुआ वेसल होता है, उसके ऊपर हम मरकरी की ट्यूब वो करते हैं और ये होता है हाइट एच। तो जो हमारा एटमॉस्फेरिक प्रेशर होता है it comes out to be density of mercury और जी इंटू एच। ठीक है, तो ये हमने पिछले लेक्चर्स में पढ़ चुके हैं हम, आप उसको रिफर कर सकते हो। Difference in pressure between two points नहीं, इसके लिए हम करते हैं डिफरेंशियल मैनोमीटर। ठीक है, डिफरेंशियल मैनोमीटर भी हम पिछले लेक्चर्स में पढ़ चुके हैं। ऐसा होता है, दो पॉइंट है उनके बीच में हम ऐसे डिफरेंशियल मैनोमीटर लगा देते हैं, यहाँ पर फ्लूइड ऑफ हाई डेंसिटी भर देते हैं, फिर हम निकाल देते हैं इन दोनों पॉइंट्स के बीच में difference in pressure. Difference in total energy between two points नहीं, इसके लिए भी यूट्यूब मैनोमीटर यूज़ नहीं होता। Absolute pressure at a point सही बात है। तो यूट्यूब मैनोमीटर कैसा होता है, मान लीजिए ये, ये पॉइंट ए है, यहाँ पे हमने एब्सोल्यूट प्रेशर निकालना था, तो हम सिंपली इसको इस साइड से ये फ्लूइड है, इस साइड यहाँ पर हम कोई हैवी फ्लूइड भर देंगे और ये हो गया एटमॉस्फेयर, फ्री एटमॉस्फेयर, यहाँ पर एटमॉस्फेरिक प्रेशर एक्ट करेगा। तो इसके लिए हम यूज़ करते हैं यूट्यूब मैनोमीटर। ठीक है, तो हम एब्सोल्यूट प्रेशर कैसे निकालेंगे, हमने पढ़ा है। मान लीजिए ये हाइट, ये वाली हाइट है एक्स, ठीक है, तो ये वाली हाइट भी एक्स होगी, ये हाइट भी हो गई एक्स, ठीक है। तो प्रेशर एट ए, ये नीचे को जाने में हम क्या लेते हैं, पॉजिटिव, मतलब इधर का pressure is equal to left side का pressure is equal to right side का प्रेशर, ठीक है। तो लेफ्ट साइड का प्रेशर क्या है, P A plus density of this fluid is rho A मान लेते हैं, rho A G H is equals to ये वाले फ्लूइड की डेंसिटी हम मान लेते हैं rho H heavy fluid, rho H G H plus atmospheric pressure, ठीक है। तो यहाँ से पी ए निकल जाएगा, तो जो पी ए की वैल्यू आएगी ना, it will be the absolute pressure at point A, ठीक है। तो correct option will be option D. Next question है venturimeter as a differential mercury water manometer connected to its inlet and throat for a given discharge in the pipe, it is independent of the orientation of the venturimeter, ठीक है। तो ये बोल रहा है कि एक वेंचुरीमीटर है, वेंचुरीमीटर आपको पता होगा कैसा होता है, ठीक है, ऐसा होता है वेंचुरी, मतलब ये मान लीजिए हमारा पाइप है, यहाँ पे हम ऐसे करके ट्यूब कनेक्ट करते हैं इस पर, ठीक है। तो ये जो पॉइंट है, ये पॉइंट इज, ये क्रॉस सेक्शन वन हम मानते हैं इसको, इस वाले को हम क्रॉस सेक्शन वन मानेंगे और इस वाले को हमने मान लिया क्रॉस सेक्शन टू, ठीक है। अब यहाँ पे हम एक फ्लूइड फिल करते हैं, तो इसने बोल रखा है यहाँ पे हमने मरकरी फिल कर रखा है, ठीक है। तो डिफरेंस इन मरकरी लेवल हमारा मान लीजिए एक्स है, ठीक है, यहाँ से यहाँ तक का डिफरेंस एक्स है। अब ये जो पाइप था इसमें वाटर वो हो रहा है, फ्लो हो रहा है, ठीक है। तो वेंचुरीमीटर यूज़ क्यों करते हैं हम, for finding out the discharge. तो डिस्चार्ज ऑफ वाटर हमें फाइंड आउट करना है, तो डिस्चार्ज ऑफ वाटर की वैल्यू होती है वेंचुरीमीटर में A one A two divided by under root of A one square minus A two square into under root two G H, ठीक है। तो यहाँ पे एच की वैल्यू क्या होती है, एच की वैल्यू होती है X into specific gravity of heavier fluid divided by specific gravity of lighter fluid minus one, ठीक है। तो यहाँ पे जो मरकरी है हैवी है वो वाटर से, तो यहाँ पे specific gravity of water divided by specific gravity of water, ये specific gravity of mercury divided by specific gravity of water minus one करके हम एच निकाल देंगे, ठीक है। तो ये होता है हमारा वेंचुरीमीटर। तो वेंचुरीमीटर में क्या होता है, अगर हम इसकी ओरिएंटेशन चेंज करते हैं, that means हमने अभी पाइप हॉरिजॉन्टली रख रखा है, अगर हम इस तरीके से थीटा एंगल पे इस पाइप को रख दें, ठीक है, मान लीजिए ऐसे करके ऐसे करके रख दें हम इस पाइप को, तो तभी भी जो फॉर्मूला है वो सेम रहेगा, ठीक है। तो जो वेंचुरी मीटर होता है इसमें जो डिस्चार्ज होता है it is independent of the orientation of the venturi meter. अगर हम इसको अलग अलग ओरिएंटेशन में रख दें तभी हमारा डिस्चार्ज की वैल्यू सेम रहेगी, क्योंकि यहाँ पर थीटा का कोई भी इफेक्ट नहीं है। A one is the area of this section, A two constant ही रहेगा, एच एच भी थीटा पे डिपेंड नहीं कर रहा है, तो थीटा का कोई वो ही नहीं है, रोल ही नहीं है यहाँ पे, तो option A will be the correct option. अगला क्वेश्चन है Bernoulli's equation represents total energy per unit of certain quantity, the quantity is, ठीक है। तो बर्नौलीज इक्वेशन अभी अभी हमने पढ़ा है, क्या होती है, P by rho g plus V square by two g plus Z is equals to constant. तो ये क्या होता है, pressure energy per unit weight, ये होता है kinetic energy per unit weight, ये होता है potential energy per unit weight. तो option D will be the correct option, that means energy per unit weight. Question है venturi meter is advantageous because it has much smaller head loss, its coefficient of discharge is more than for an orifice meter और its accuracy is quite good, all all of the above, ठीक है। तो जो हमारा डिस्चार्ज हम फाइंड आउट करते हैं, एक तो हम वेंचुरी मीटर से फाइंड आउट करते हैं, एक हम ऑरिफिस मीटर से फाइंड आउट करते हैं, ठीक है। तो जो वेंचुरी मीटर होती है उस उसमें ये तीन खासियतें होती हैं as compare to orifice meter, ठीक है। तो all of the above will be the correct option. Next question है Bernoulli's theorem deal with the law of conservation of, अभी अभी मैंने बताया है कि Bernoulli's theorem is based on the law of conservation of energy. तो जो हमारा कंटिन्यूटी इक्वेशन था it was based on the law of conservation of mass, अभी पढ़ा था ना हमने सबसे पहले क्वेश्चन में कि जो हमारा कंटिन्यूटी इक्वेशन है it is based on the conservation of law mass, और जो हमारा बर्नौलीज इक्वेशन है it is based on the conservation of energy, ठीक है। तो करेक्ट ऑप्शन इस क्वेश्चन का हो जाएगा सी, ठीक है। अगला क्वेश्चन है to measure static pressure in a pipe one uses a pressure gauge connected to a pitot tube, ठीक है। तो पाइटॉट ट्यूब जो हमने अभी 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 पढ़ी है ऐसे करके, इसमें हम एक प्रेशर गॉज यदि लगा देंगे तो तब हम इसका स्टैटिक प्रेशर फाइंड आउट कर सकते हैं। स्टैटिक प्रेशर का मतलब मैंने बताया आपको, static pressure is also known as thermodynamic pressure. It is because of the because of the forces between intermolecular forces between the particles of a fluid, ठीक है। तो उसको हम कहते हैं स्टैटिक प्रेशर। इसका करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन ए। अगला क्वेश्चन है the pitot tube is use to measure. Pitot tube अभी अभी हमने बताया वेलोसिटी और एट स्टैग्नेशन पॉइंट को मेजर करने के लिए हम यूज़ करते हैं, और स्टैग्नेशन प्रेशर भी यूज़ कर सक फाइंड आउट कर सकते हैं हम पाइटॉट ट्यूब के हेल्प से। तो option A will be the correct option. Question है venturimeter is use to measure the velocity of a flowing flowing fluid, measure the pressure of a flowing fluid, measure the discharge of a liquid flowing through pipe, measure the pressure. तो वेंचुरीमीटर हम क्यों क्यों यूज़ करते हैं, डिस्चार्ज फाइंड आउट करने के लिए। तो option C will be the correct option, ठीक है। सो दैट्स इट गाइस, ये था ये थी आज की वीडियो। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपकी वीडियो अच्छी लगी तो इसको लाइक करना, गंदी लगी तो डिसलाइक भी कर सकते हो, और Civil Engineering से रिलेटेड सारी सारी वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना।